दिल्ली से खबर आ रही है जहां आग पर काबू अभी भी नहीं पाया गया कल दिल्ली के चांदनी चौक इलाके में आग लगी थी 12 घंटे बाद भी आग पर काबू नहीं पाया जा सका है दमकल की 50 जादा गाड़ियां आग बुझाने में जुती हुई है फायर ब्रिगेड की गाड़िया मौझूद हैं और इनके मताबिक पूरी तरह से आग बुझाने में 3-4 घंटे और भी जादा लग सकते हैं आप जानते हैं कि दिल्ली का चांदनी चौक इतना कंजस्टेड है और सबसे पुराना इलाका राजधानी का संक्री गलिया है यहां पर और कई तार आपस में उल्जे हुए जो की पूरी तरीके से ये दिखाते हैं कि आखिर दिल्ली कैसी है जो काफी होच पोच और इस तरीके चीज़ें आपको ये चांदनी चौक में नजार आएंगी यहां पर भीशान आग लग गई भयानक आग लग गई से पहले आपको भागी रती मार्केट की आग याद होगी जब वहाँ पर भी आग लगी थी अलेक्टरॉलिक की पूरी दुकान थी और आग इतनी ज़्यादा भयानक थी कि बहुत ज़्यादा नुक्सान हुआ था एक बार फिर से दिल्ली के चांदनी चौक लाके में याग लगी है और बारा घंटे बाद भी आग पर पूरी तरीके से काबू नहीं पाया जा सका है फायर ब्रिकेट की बारा से ज़्यादा गाडिया मौजूद हैं मौके पर जो आग को बुझाने का प्रयास कर रही है कई दुकाने जलकर राख हो चुकी है कई गोडाउन में रखा सामान जलकर राख हो चुका है नुकसान का अगर आकलन किया जाए तो कई लाखों का नुकसान भी हो सकता है चांदनी चौक इलाके में भीशा नाग और वीडियो आप देखिए जितना जादा साग ने अपना विक्राल जूप दिखाया है उतना ही नुकसान हुआ है पानी के फवारे खूब छोड़े गए बावजुद इसके अभी आग पर काबू पूरी तरीके से नहीं काबू पाया जा सका है चांदनी चौक के इलाके में चांदनी चौक में आग लगने की घटनाएं अकसर सामने आती है और गर्मी के मौसम में तो खास कर इससे पहले भागी रथी मार्केट में भी आग लगी थी एलेक्ट्रोनिक की कई दुकाने जलकर राक हो गई थी कई गो डाउन जलकर राक हो गई थे और अब एक बार फिर से इसी इलाके में चांदनी चौक में ही आग लगने की घटना सामने आई है जानमाल को लेकर अभी कोई जानकारी नहीं है कि जानमाल का कितना नुकसान हुआ है लेकिन अगर कहे कि सामान का तो काफी ज़्यादा नुकसान का आकलन जो है फायर बिगेट की कई गाड़ियां मौके पर मौझूद है जो की आग को बुझाने के प्रहास में जुटी हुई है देखिए आप ये गाड़ियां एक तो संक्री गलियां दूसरा फायर बिड़ गाड़ी बड़ी मुश्किल से अंदर तक पहुँची और फिर जाकर आग पर काबू पाया गया अभी भी लेकिन पूरी तरीके से आग पर काबू नहीं पाया जा सका है ओमरिया के बांधावगोड टाइगर रिजर्व में आग लग गई और आग की सूचना मिलते ही ते